हेलो फैमिली, कैसे हैं आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज मैं आपके साथ बनाने जा रही हूँ खजूर, जो कि बहुत लोग इसे टिकरी भी बोलते हैं, बहुत लोग खजूर भी बोलते हैं और न्यू जनरेशन इसे कुकीज़ बोलते हैं। सो चलिए बनाते हैं खजूर। और पहले तो सॉरी क्योंकि मैं इसका प्रोपोर्शन दिखाना भूल गई आपको, तो मैं आपको बता देती हूँ। मैंने यहाँ पे दो कप मैदा लिया है, एक कप मैंने गेहूँ का आटा लिया है और वन फोर्थ मैंने यहाँ पे लिया है घी का मोयन। घी का मोयन मैंने इसलिए लिया है क्योंकि ये बहुत ही अच्छा होता है खजूर के लिए, बहुत ही खास्ता और बहुत ही यम्मी बन के तैयार होता है। और घी का टेस्ट जब अंदर रहता है ना, तो खजूर का हमारा टेस्ट जो है वो बहुत ही अच्छा बन के तैयार होता है, बहुत ही अच्छा आता है। यहाँ हम इसे अच्छे से सबको डाल के अच्छे से कर लेंगे मिक्स। अच्छे से मोयन को हम आटा में मिला लेंगे ताकि इसका जो फ्लेवर है वो उसमें आ जाए और मोयन जो है वो अच्छे से मिक्स हो जाए। तो हम इसे ऐसे बाइंड करके चेक करते रहेंगे। यहाँ हमारा हो गया है आटा तैयार। उसके बाद हम डालेंगे इसमें नारियल का बुरादा। आप चाहें तो मार्केट का भी नारियल का बुरादा यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे घर का नारियल का यूज़ किया है। मैं एक नारियल था उसका मैंने बुरादा बना लिया। उसके बाद मैं यहाँ पे ली तीन से चार इलायची। यहाँ पे आप इलायची पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं, बट मैंने यहाँ पे खड़ा इलायची डाला है और उसका छिलका हटा दिया है मैंने, उसे अच्छे से कर लेंगे मिक्स। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे चीनी। चीनी का जो रेशियो है वो मैं आपको बता देती हूँ। आटा हमारा टोटल हुआ थ्री, क्योंकि दो कप मैंने आ, मैदा लिया था और एक कप गेहूं का आटा, तो उस हिसाब से तीन हुआ। और तीन कप मैंने आधा यहाँ पे चीनी लिया है, डेढ़ कप मैंने चीनी लिया है, उसे एक कप पानी में करके मैं रख दिया, मैंने रख दिया था। सो उसके बाद हम इसे क्या करेंगे, चीनी के पानी से हल्के हल्के चीनी डालते हुए हम इसे मिक्स कर लेंगे। बिल्कुल आटा के रोटी की तरह हम इसे नहीं गूँथेंगे, हम इसे अच्छे से हल्के हल्के हाथों से मसलते हुए सिर्फ बाइंड करेंगे ताकि ये अच्छा सा नॉर्मल सा सॉफ्ट सा डो हो जाए। बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करेंगे और बहुत हार्ड भी नहीं रखेंगे। हम इसे मसलते मसलते हल्का सा बाइंड करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं डो जो हमारा है वो हो गया है तैयार और ये बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं है और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं है। तो हम इसे ऐसे ही कर लेंगे बाइंड। दस मिनट के लिए हम इसे रखेंगे रेस्ट पे, क्योंकि हमारा आटा और मैदा जो है वो अच्छे से फूल जाए और चीनी जो मैंने डाला था वो अच्छे से घुल जाए। बहुत ज़्यादा तो वो चीनी नहीं घुलेगा क्योंकि वो वैसा ही बनता है। कुकीज़ का जो टेस्ट होता है ना और फ्लेवर जो आता है वो ऐसा ही होता है। तो यहाँ पे हमारा आटा जो है वो दस मिनट रेस्ट के बाद देख सकते हैं बहुत अच्छा हो गया है। अब हम लेंगे छोटा-छोटा लोई। लोई को हम अच्छे से हथेलियों पे भी ऐसे करके हम बना सकते हैं। आप किसी भी शेप में बना सकते हैं, राउंड में, स्क्वायर में, कैसे भी करके आप बना सकते हैं। ये बहुत ही अच्छे से बन जाएगा इजी में। आप चाहें तो सांचे में भी बना सकते हैं, जो मार्केट में लकड़ी का सांचा मिलता है जिस पे हम ठेकुआ या खजूर बनाते हैं, तो आप उस पर भी डाल के आप डिज़ाइन कर सकते हैं।
और आप हथेलियों पे भी ऐसे राउंड करके और दबा के आप बना सकते हैं। जैसे आप इजी वे में आप बना सकते हैं, इसमें कोई इशू नहीं है। आप चाहे तो स्पून के सहायता से ही बना सकते हैं, मैं आपको बताती हूँ। मैं एक थाली में मैंने ऐसे ही ले लिया और सारे लोई को मैंने यहाँ पे रख दिया है। और क्या करेंगे कि फोक के बैक साइड से हम इसे अच्छे से दबा लेंगे। दबाने के बाद हम यहाँ पे फोक से छेद कर देंगे, उसमें होल कर देंगे, ताकि यहाँ पे होल करने का एक और फ़ायदा है कि जो तेल जो है वो अच्छे से खजूर में अंदर जाता है और हमारा खजूर जो है बहुत ही क्रिस्पी बन के रेडी होता है और बहुत ही अच्छा और खास्ता बन के तैयार होता है। आप देख सकते हैं ये कितना पतला मैंने बनाया है इसे और फ्राई होने के बाद मैं आपको दिखाऊंगी इस ये कैसा बन के रेडी होता है। यहाँ पे हमने लिया एक पैन पैन में हम तेल डाल देंगे और तेल हम इतना डालेंगे ताकि हमारा खजूर जो है वो अच्छे से डिप कर जाए। फ्लेम को रखेंगे बिल्कुल लो, बिल्कुल हाई नहीं करेंगे हम अपने फ्लेम को, नहीं तो खजूर जो है ऊपर से जल जाएगा और अंदर नहीं पकेगा। तो फ्लेम को हम बहुत लो रखेंगे। यहाँ मैंने एक एक करके अपने खजूर को डाल दिया है। हर दो तीन तीन मिनट पे हम इसे एक चम्मच की सहायता से धीरे धीरे पलटते हुए यहाँ पे हम पलट लेंगे अपने सारे खजूर को। बड़े स्पैचुला से नहीं यूज़ करेंगे क्योंकि हमारा खजूर जो है बहुत सॉफ्ट है, वो टूट जाएगा। तो हम एक छोटे से चम्मच से एक एक करके हम इसे पलट लेंगे। दो मिनट के बाद आप देखेंगे इसका कलर कितना अच्छा आ गया है और यहाँ पे हमारा जो खजूर है वो पक्के हो गया है रेडी। यहाँ पे एक एक करके हम अपने खजूर को निकाल लेंगे। और यहाँ पे खजूर जो है वो बहुत ही सॉफ्ट है तो हम खजूर के ऊपर खजूर नहीं रखेंगे, हम बिल्कुल प्लेट में सीधे तरीके से रखेंगे, क्योंकि वो जिस डायरेक्शन में आप रखिएगा ना वो उस डायरेक्शन में मुड़ जाएगा और अगर आधा अगर वो प्लेट पे नहीं होगा तो वो टूट भी सकता है। इसलिए आप प्लेट पे सीधा करके इसे रखेंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं खजूर जो है वो कितना yummy सा टेस्टी सा बन के तैयार हुआ है ना, देखने में भी कितना अच्छा ये लग रहा है, बिल्कुल मार्केट जैसी कुकीज़ जैसी है ना। तो ये देखिए मैंने सारा खजूर को अपने बना लिया और ये बहुत ही अच्छा बन के तैयार हुआ है, बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही खास्ता और देखने में भी कितना अच्छा लग रहा है और अंदर से बिल्कुल जालीदार बन के ये रेडी हुआ है। ये बहुत ही yummy और बहुत ही टेस्टी। और अभी तक आपने अगर ट्राई नहीं किया है तो ज़रूर ट्राई करें। yummy सा ये कुकीज़ या खजूर जो आप कह सकते हैं, बहुत ही अच्छा ये बहुत ही yummy बन के तैयार हुआ है। और अभी तक आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब करें। Okay friends, like share and subscribe. Thank you so much and enjoy.